Hello and welcome back to our YouTube channel Padhai With GURU CHELA. So my dear students, I hope all are you doing well and taking proper care of yourself. My dear students, इस वीडियो के माध्यम से आज हम आपके DSE subject which is public policy in India के syllabus को बताने का प्रयास करने जा रहे हैं। Syllabus के साथ साथ हम आपको कुछ रिकमेंड करना चाहेंगे बेस्ट बुक जिनके माध्यम से आप अपने syllabus को ईजिली जो है वो कंप्लीट कर पाएंगे। सो माय डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम syllabus एंड जो आपको बुक्स रिकमेंड करेंगे वो दोनों ही मीडियम्स में आपको रिकमेंड करने का प्रयास करेंगे। हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही मीडियम्स के स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने जा रही है, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने जा रही है। सो आप बने रहें इस वीडियो के साथ, वीडियो को एंड तक जरूर देखें। So my dear students, first of all आइए देख लेते हैं Public Policy in India के syllabus को। सबसे पहले हम इंग्लिश में देखते हैं तो यूनिट वन है introduction to policy analysis. Then next है unit two, the analysis of policy in the context of theories of state. Then next unit है unit third, political economy and policy, interest groups and social movements. Then next unit है unit four, models of policy decision making. Then next and final unit है unit five, ideology and policy, Nehruvian vision, economic liberalisation and recent developments. So ये syllabus है Public Policy in India का इंग्लिश में। देन अगर हम हिंदी में देखें तो यूनिट वन है नीति विश्लेषण का परिचय। देन नेक्स्ट है यूनिट टू, राज्य के सिद्धांतों के संदर्भ में नीति का विश्लेषण। देन नेक्स्ट यूनिट है यूनिट थर्ड, राजनीतिक अर्थव्यवस्था और नीति, रुचि समूह और सामाजिक आंदोलन। देन नेक्स्ट यूनिट है यूनिट फोर, नीति निर्णय लेने के model. Then last and final unit है यूनिट फाइव, विचारधारा और नीति, नेहरूवादी विजन, आर्थिक उदारीकरण और हाल के घटनाक्रम। सो ये syllabus है हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए। देन नाउ डियर स्टूडेंट्स, आइए कुछ बुक्स आपको रिकमेंड की जाएं जिनके माध्यम से आप अपने syllabus को ईजिली जो है वो कवर कर सकें। So my dear students, Hindi medium students के लिए फर्स्ट बुक है वैश्वीकृत दुनिया में लोक प्रशासन सिद्धांत और पद्धतियाँ, जो कि विद्युत चक्रवर्ती एंड प्रकाश चंद के द्वारा लिखी गई है। देन नेक्स्ट है प्रशासन और लोकनीति, जो कि मनोज सिन्हा के द्वारा लिखी गई है। वहीं अगर हम English Medium स्टूडेंट्स के लिए बात करें तो Public Policy, जो कि आर के साप्रू के द्वारा लिखी गई है। देन नेक्स्ट है अंडरस्टैंडिंग Public Policy जो कि थॉमस आर डाई के थ्रू लिखी गई है। तो आप इन बुक्स को परचेज़ कर सकते हैं एंड अपने Syllabus को ईजिली जो है वो कम वो कम वो कंप्लीट कर सकते हैं। देन English Medium स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी टफ है Public Policy in India के Syllabus को एक या दो बुक से कंप्लीट कर पाना, इसीलिए आप इग्नू का जो Public Policy and Analysis का जो Egyankosh पर जो मटेरियल है आप उसको डाउनलोड कर कर वहाँ से भी Syllabus को कंप्लीट कर सकते हैं। Then government by the market the politics of public choice Peter Self, इसके माध्यम से जो लास्ट यूनिट है जिसमें आप नेहरूवियन विजन, लिबरलाइजेशन, इन कंसेप्ट्स को पढ़ेंगे तो इस बुक से काफ़ी अच्छा रहेगा अगर आप इन कंसेप्ट्स को इस बुक से पढ़ते हैं, ठीक है। सो ये कुछ बुक्स हैं Hindi and English Medium स्टूडेंट्स के लिए। आई होप आप इनमें से एक या दो बुक को ज़रूर परचेज़ करेंगे। एंड English Medium स्टूडेंट्स आप Egyankosh पर अच्छे प्रकार से जो ये एम पी ए ज़ीरो फिफ्टीन जो है इसको चेक कीजिए एंड वहाँ से नोट्स जो है डाउनलोड कीजिए। सो आई होप आपको ये वीडियो थोड़ी बहुत तो पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। अगर आपके कुछ भी क्वेरीज है तो आप वाया यूट्यूब कमेंट बॉक्स सेक्शन में लिखकर सेंड कर सकते हैं। हम पूरा ट्राई करेंगे आपकी कमेंट्स का रिप्लाई करने का। सो, इसी के साथ my dear students, thank you for watching this video. Stay home, stay safe, stay indoors.